हरी कृष्णा श्रीमत भागवतम प्रथम्सकंद दिख्टी अच्छाए श्लोग संख्या सत्रा इन अधियन की पवित्र शप्तों को उचारन करने से पहने गुरु और गारंग से कपा की आसना करते हुए मंगला चारन करेंगे ताकि हम दे अधियन करने वाले हैं उसका पूर प्राप्त हो चके जोच्या है क्रिष्णा प्रीम की प्राप्ते हैं ओम नम भदे भदे वासुदे विवान्या ओम अक्यान तिमरंदस्या यान जना शलाक्या चक्ष्णुरुण। गरुण निलितं वेना तस्मै शी गुरुवेन वेना महां शी सैतन्या मनोब्यस्तं सापितं वेना उतने स्वया रूपह करामायं दरातिष्वपदादाश्टन। आंतिकं यंक्राव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वाइपायनो विरहकातर आजुहावा पुत्रितितन्मयत्या तरवो विनेदू तामसर्वद्वो तरिगलं मौनिमान तोस्मी यहस्वानुभावमकिलं शृतिसारमेकं अध्यात्मदीतमतिति दिशतामतमोंधं संसार्यं करुयाह पुरारगुवयं तम्यासुसोनुमुपया मिगुरुम्मनीना नाराययं नमस्कृत्या नरं सैवनरोत्तमं। देवीं सरस्वते मुव्यासं। ततुजय मुधी रये। नस्त्रप्राईशु भत्येशु नित्यं भागवत सेवया। भगवती उत्मा उत्तामश्लोके। भपिरभवतिनैष्टिके। पैसतत्वात्नकंक्रिश्ण। भक्तरूपस्वरूपकं। भत्तावतारभक्ताग्यं। नमामे भक्तशत्तिकं। वांशाकल्पतरूपयस्य। कृपसिंधु प्याईवच्य। पतितना पावने भ्यो। वैस्नवे भ्यो। नमो नमह। जयो श्री कृष्ण सेतन्य। प्रभुनिस्त्यानन्द। श्री अत्वैतक धात्वर। श्री वासदी गारभात तरिना। ब्रभुनिस्त्याट ब्रभुनिस्त्य। कृष्ण ब्रभुनिस्त्य। आपकी जो छे ये सत्रा से लेकर 17, 18, 19, 20, 21 और 22 श्रमताम स्वकाथाम कृष्णा से लेकर अचोवय कवयो नित्यम यहां तक ये जो छेश लोग हैं ये बहुत ही इंपोटेंश लोग से हैं हमेरे गुरु महराज स्कॉन के संस्था पर आचाया शुष एसी मक्तवरांत स्वाम श्रभवाजी इंच लोगों के विश्वे में अपने लेकर से बहुत लिखते हैं श्रभवपाजी कहते हैं कि जब मैं अमेरिका जा रहा था तो ये छेश लोग में मुझे बहुत लिखना दी तो आज हम श्रभवपाजी में तो सूपने जिते हैं कि इन स्लोक ने श्रभवपाजी को किस तरह से पहना दी श्रभवपाजी कलकता नाजे में उनका जान हुआ था और अपने गूरु महराज लबति सिद्धान सरपती गोषवाम रसे श्रभवपाजी 1898 में उनका जान हुआ था और 1922 में 26 यर्ज की एज में उनकी प्रथम 20 ज़ा बक्ति सिद्धान सरस्थिकोषामि माहराई से उनकी प्रथम 20 में 26 ज़ा बक्ति सिद्धान सरस्थिकोषामि में उनने अनुरोथ किया था कि आपको प्रशार करना साहिए भावान की आप कि इतने इच्छी इंग्लिश आप साहिते हो आपको आपको पाइस से वेस्टर्न कंट्रीस में उनने जाकर प्रशार करना से कभी अभी बहेंट होती लेकिना श्रुबवपाजी ने ज्यारा वर्ष के बात यानि 22 में फर्स्टर मुमने थे और 1933 में इलाबाद में उनकी वीदीवत इच्छा उनसे काप्ते करे और इच्छा के सामय श्रुबवपाज की आई 34 ती और उसके पाद नाइंटिन फिस्टी ने जववन इस की एच में श्रुबवपाज ग्रहस्त जीवन से अपकाज के लिए निवान परत्थे लिया और उसके बात वो विंदामन चले गए विंदामन में बारा सांज तक रहे और बहुत बोड़ शात्रों का लिखे शात्रों को लिखे और पह कि यहां भारत में पृष्ण भक्ति जो है ना वो लोग ग्रहन ने कर रहे हैं कि वहां पर बहुत मत जमा हो गए थे और जो प्यूर शी श्रुबवपाज देना चाहते थे वो ग्रहन करने के योग को नहीं था क्यों कि क्या वजा थी कि ना भारत की लोग जो है वो पाश्यत्य संस्पृति से बहुत जाड़ा प्रभावित थे और अहां चीज इंपोर्टन जाते थे कोई भी चीज उनको इंपोर्टन चाहिए थी वो ये लोकल कोई चीज को एकसपने कर तो श्रुबवपाज ने कहा यह इतना सुन्दर जियान है वास्तों में यहां आध्यात्मिक्तान भारत दिया है इसके भारत से है परन्तु क्योंकि भारत के लोग इतने मुर्ख हैं कि अपनी वस्तु को वो इंपोर्टन्स नहीं देते हैं तो इसी जियान को मैं इंपोर्ट करते होँगा इंपोर्ट य यहीं सोचते सूचते उस समय उनकी आयू सकतर वश की आयू में एक व्यत्ती एक संत यह सोच रहे हैं कि मैं जो ब्लान जिसे में इतना आनंदित हो रहा हूं जो इतना फ्योर है वो मुझे अकेरे इसका स्वादन नहीं करना जाए इस अंसार भर में मुझे इसका प्रचार करन सकतर वाश की आयू में कोई निकलेगा कोई घर से या तो सकतर वाश की आयू में या तो वो रहुआ होगा या घर में अगर होगा तो अपने बहु और अपने बश्चों को परिशान कर रहा होगा और बाकी ड़की वक्ती होती ही नहीं है लेकिन ये मिरफ अगोई कि कुब तानों नहीं थे और आयत भवान के संदेश का प्रिश्यार करने के लिए और यहितbrig सुछ करके संदेश के विन्या मर्मे लेना है इसलिए उन्होंने अपने गुरु मारास के आदीश को स्मरंग लिया और अपने गुरू की धर्म आमस्थान को कुड़ा करने लिए एक सुन्यूप तराच अमेरिका में जाने का विशार हिया और एक माल वाहक जो कार्गो शिप होता है उसके अंदर बेटकर वो अमेरिका जलदूत में बेटकर अमेरिका जाने पे लिए आप इतनी आयू में इस शिप में बेटोगे तो यहां का वात्ता वरान इतना अच्छा नहीं है आप बहुत बड़े हो गए हो यहां पर बहुत इतनी घंडी होती है और इस जाहस का भी कोई भरोसा नहीं है यह हम रामते हैं इतना बड़ा शिप जो के ताइटने था जिए इतना सा अच्छा नहीं है लेकिन वो भी दूप जा तो उन्होंने मुला कि देखो यह जो जाहस है उसका कोई भरोसा ने आप इसमें मत सरो तुष्य भपा ने कहा कि आपको इसमें भरोसा नहीं है परंटो मुझे मेरे कृष्ण पर भरोसा है मैं जाना चाहता हूं तो सब् और कोई शामान था केवल और नहीं वहां पर कोई पर इसा था कि मेरे कौन रिष्ण दार है मुझे कहां पर उत्तरना है कैसे मैं आगे है ना जोश करूँगा कुछ भी कोई आयोजन नहीं है केवल कृष्ण का सहरा लेकर कृष्ण के नाम का सहरा लेकर शफ़वपाज जा अजय तो रास्ते में बहुत खंखना होई के शफ़वपाज जी को हात अतिक आगया अँए अन दॉसरा हात अतिक है जातिक. मैंने बहुत बड़ी गल्टी कर दी मुझे वहां पर नहीं जाना चाहिए था एक तो मैं वहां जा रहा हूँ इतना कामी नियुयार्क जो है वह उस समय इतना कामी सिटी था अभी भी है लेकिन वहां पर लोग नशा करते थे और साथ में इसे इंजेक्शन्स लेते थे जिसे लश्क का फ्योग करते थे और जिससे एक साथ में बहुत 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 अलाना शाया उनकर हो जाता था और वो हर समय को बूलना भी नहीं समझने आरा कि किस तरा से कहा जा है लेकिन शबलो कहाँ जी सोचने लेकिक वा सिंश नहीं चाहिए था मैं वहाँ जाकर करूँगा बिच्छा एक तो वहां कंडिशन ऐसी है कि मेरी कोई बात पता नहीं सुनेगा या नहीं सुनेगा और दूजरा यह कि मैं अपनी तब्यत भी अब दो हाट अटका जाएए जाएज़ाएगा तो मैं वहाँ जाकर ऐसा नहीं कि मैं गल्पी तो नहीं कर रहा हूँ ऐसे कहते है तो श्रवपाजी एक भजन लिख रहे थे श्रवपाजी बहुत हताश हो गए थे और एक भजन लिखा श्रवपाज में बड़ो कृपा कोई लो कृष्णा अधम ने रख रती कृष्णा इस अधम अधम पर आत्में बहुत किया है और श्रवपाजे उस भाजन में भी इन उस दोकों के लिखी श्रवपाजी को भाष्णति को दारस बनाई हुश्रवपाज अपने रिचत इनके लिखी ने कहा कि यह जो श्रेश लोक हैं वो ऐसे हैं जिनोंने मुझे प्रेना दी को म यिदे अभण नाम के दवन लेकर गए Canadianαι तुझे में अमेरिका संधी जो भारत की निकर्ण में उनका Singapore grain States Martin इस पोरी कामी स्थितिRO को बहरत के खाएं दिंग है के लिए भारतियों के दिखशाद अमेरिका के हैं और तीस हजार भारतियों को शिक्षा दे चुके हैं तो दिश्या तो ये तो सिर्फ कुछलुफ इस सिन्भागवत्रम की वाचनों और भावान के पवित्रे नाम के प्रतिय। पवित्र फाल स्चनों की शृत्ता थी जिसके कारण जिस संभव है शुक्ता है कि संसा कि कोने कोने महामंत्र का अनाम श्रवन कर रहे हैं और श्रीमत दागवच्वत्रम अहपृण का प्रता होना तो श्रीमत धागवच्वत्रम की शब्ते है वह कुछ सान्धाय नहीं है यदन उध्या से नहीं उत्या कार्मगंथीनी बन्धनम, शंधनती को विदास्ताश्या कोने कुई आचा थारतें। यह जो कार्मगंथीनी बन्धनम शब्त हैं ना कितना ज्यादा इंपोरंट है। वास्ता में बगतो हमारे मनुष्य क्या शास्त्र तो यहां तक कहता है एक छोटे से चोटी सींकी से लेकर संसार का बड़े से बड़ा जीव, ब्रह्मा जीव, इंद्र, बड़े से बड़ा देश्दा भी क्यों नहों, उनको अपने कर्मों के हिसाथ किताब को चुक्ता करना लेकिन ये श्रीमत धागवतर महापुरान एसला है जो आपके कर्म का गंतनी को तोड़ देता है, बड़े से बड़ा व्यक्ति भी, अगर आपके जीवन में शुख लिखा है, तो आप कोई साहे कितना भी प्यास करें, आपको दुखी नहीं कर सकता, लेकिन अगर आपके ज आपको भोगना पड़ेगा, आज नहीं तो कल उसका हिसाद देना पड़ेगा, लेकिन श्रीमत भागवतर महापुरान की कठा ऐसी है, यदनो ज्यासिना युक्तम, जो भागवान का ध्यान यहां पर कहते हैं, यह जो कार्म की ग्रंती है, कार्म की जो गांत है, उसको जो भागवान का ध्यान जो हम इसके द्वारा करते हैं, खेइज कार्म, किवल भागवान की कठा की अधना पावर है, कि वह अवारे कार्म emojis से हमारे जीन शुआ सकते हैं, बागवानanto की तो आओ मेरे पास ल 내क्ता फ़क्syन वार्वद्णकी, दुखं भावन नम, की दु तुम खाली मेरी कथा को श्रवन करो तो यहां पर सुथवसा में पूछते हैं कौन आपको रायत कथा रहते हैं कौन होगा ऐसा जो अपने दुखों से छूटना नहीं चाहेगा करम गंतनी को तोड़ना नहीं चाहेगा ऐसा कौन होगा तो फिर उसके बाद बता है शोटना सिस्क्रीम में कि भावान की कथा मेरी उच्छी उच्पन करने के लिए साहएगा सबसे पहले तो आपकी पास अपनी दो चीज़े होनी चाहिए वो क्या है एध्षा होनी चाहिए और शथा होनी चाहिए यह दो चीज़े होंगे उसको इवलत की जया जा सकता है किससरे ? यागत तंची में जाकर भावान चेव जमीग होनी बहुकी में होगा in progress उन तीतितों की जात्रा करके और वहाँ पर संतों की सेवा करके बहुत बहुत इसके उडारा है जुनोंने केवल संतों की सेवा करके ही भागवान को प्रसन न कर दिए और बहुत इसे हम लेखते हैं सबसे ज्वलन प्रमा है नारत मुने केवल संतों का उसी श्ट खाकर ही वो इस नारत की पद्री के पहुंच रहे हैं हम देखते हैं शबरी भी वो शुद्र थी भी इननी थी लेकिन बिर भी केवल अपने गुरु मातन वुनी क्लाश्वास से उन्हें भगवान के उन्होंने कहा अजब मातन वुनी जा रहे थे तब कहा शबरी में कि गुरु माराश आ मुझे चुटकर जा रहे हूँ तब उनकी गुरु माराश ने कहा हाँ शबरी में भागवान को खुजने के लिए जा रहा हूँ भागवान को प्राप्त करने के लिए जा रहा हूँ तो शबरी ने कहा हूँ तब मातर मुनें नहीन शंद्री तुम्हें बागवान को खोजने के लिए लानी जानी क्या विश्यकता नहीं έχ। तुम्हें अपने गुरु महराज के इतनी सेवा की है कि बागवान स्वयम आएगे तुम्हें कोश्ते कोश्ते. वास्तों में भागवान की बक्तों की सेवा करना बहुत बहुत महानकारी है और टीट्थों में जाना और भागवान की बक्तों की जो हम सेवा करते हैं तो उससे हमारे रिदे की अंदर जो इच्छा है उसमें रती उत्पन हो जाती है और शप्धा विक्सित हो जाते हैं आज का श्योख है बहुत ही सुन लगए कि प्याँ इन पवित्र शप्टों को मेरे साथा पुछारम करने का प्यास कीजिए सूची कहते हैं श्रमताम सकताम प्रिशाम वोहिया श्रमा की तनहा रिध्यन्तहस्थो यभत्राणी विधनोती सुहुर्ट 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 सुह खत्रानी विदिनोती सुहुत्सताम.. शमत् स्वाकत्ळकृम् पन्य स्वाक्रश। ने विदिंता सोया बघ्रानी उत्रानी विदिनोती सुहुत्सताम.. शमताम् स गठाकेश पुझी शमयकीतना रिद्धिन का सोय बत्राईा विदिनोती सुछुछताम शमताम् सा कठाकेश पुझी शमयकीतना रिद्यन तस्थोय बत्राई इद्यनोती सुहुत्सताम शमताम स्वाकथाकृष्ण वन्या शमानकीतना रिद्यन तस्थोय बत्राई इद्यनोती सुहुत्सताम शमताम स्वाकथाकृष्ण वन्या शमानकीतना रिद्यन तस्थोय बत्राई इद्यनोती सुहुत्सताम शमताम स्वाकथाकृष्ण वन्या शमानकीतना रिद्यन तस्थोय बत्राई इद्यनोती सुहुत्सताम शमताम स्वाकथाकृष्ण वन्या शमानकीतना रिद्यन तस्थोय बत्राई विद्यनोती सुहुत्सताम स्वाकथाकृष्ण वन्या शमताम कीतना अब जो नोने चाहत तरीके बता है उसको यदि हम फोलो करते हैं कि हम बगतों की सेवा करते हैं और शमन करते हैं शमन करेंगे तो शुरू में इच्छा होगी और फिर करेंगे तो रुची उत्पन होगी और बगतों की सेवा करेंगे और पुन्यतित्थों में जाएंगे त पुझा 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 पुझ वास्तों में यह जो भगवान है उती खाली कथा को शोन करने से ही जीव को बहुत बहुत पुनी नहाब होता है बहुत बहुत इसके उदा रहे हैं कि कथा शोन करके आपके पास कुछ नहीं बचेगा इनको शाट मिला है कि वो साथ दिन के बाद माए जाएंगे उनका सब कुछ मिर्त्यू का मतलब क्या है मिर्त्यू का मतलब आपके पास कुछ नहीं बचेगा कुछ नहीं रहने वाला लेकिन बागुवान की कथा शवन कर रहे हैं तो इतना संतोश है उनको कि साथ दिन हो जाने तक उनको यह भी आज नहीं रहा है कि उनने साथ दिन तक कुछ भी नहीं खाया वास्वान का रहे हैं तुमारी कथा शवन करना बहुत बड़ा लाव है यहां तक कि जो भगवान को प्राप्ती में सुख नहीं है उतना सितना के कथा श्रवन करने में उतना सुख है। मैं आपको धारन दू। एक बर क्या हुआ। जब त्रेता युग में श्री राम और लक्षमन को जब इंद्री जी ने बाहन लगा था ना जिसमें वो सर्फ पाश में बंद गए थे। तो anhuman जी को बोला गया कि क्यूकर इस वे जी frequencies यह ऑल लेकर आए। शर मंनोल्य जी जब आए। तो देखकर हिरान हो गए। कि यह भगवान है। यह जो पड़े हुए सर्फ पाश में भंदे हुए उनको मेख शुड़ाने के लिए आया है। यह भगवान है। तो उनके रिदे में यह ऐसी धारना आके गरुग जी को जानते हैं। और कौन थे वो। वो भगवान इशू के वाख हैं। वो भगवान इशू के साथ सदे उनके वाहन के रूप में रहते हैं। ऑर कन्तीनर भगवान के संग उने मिलता है plays लेकिन फिर भी भगवान की लीवा को देखकर उनके रिदे में संशेव रध्रन हो गया। और वो कियने लगे कि यह ना इतने भगवान के सुन सकते ही तो फिर उनको खोला और उनके रजय का यह संदेया मिता नहीं तो फिर भगवान ने उन्हें यह आदेश दिया विश्णु भगवान ने कि आप इसा कहा हूँ कि सोने रुपरवबर पर कार भुषिन ली के खथा करते हैं आप उदर से उक कर आओ कोई कोई आप दर जा तो वहां तो वो गए और उनकी जब मुखारन से कार भवान के खथा को जब सुना तब उन्हें भगवान के विश्णु में जो संसे था वो मिट गया तो फिर जब वा विष्णु जी ने बोला किस पर चुटी बोला देखो मैं कितने दांसर आपकी सेवा कर रहा हूं ना कभी मैंने कोई स्रिक के लिए है और ना कोई आइजन वर्क ना आपने मुझे चुटी लिए है मुझे चुटी चाहिए कुछ दिनों के लिए में जाना चाहता हूं तो विष्णु जी ने कहा कि दिको तुम गौलोप में रहते हो मेरे धाम में रहते हो मेरा सानेत्य चाहत है चुटी पर इंसान रिफ्रेश्मेंट के लिए करता है कि मैं अभी ठक गया हूं तो यहां मेरी सेवा करके तुम्हें ठकन इसा तो कुछ नहीं है सब्सक्र जादा सुन्दर कारिया है यह इसी में तुम को हुझवए होना चाहिए इसके अच्रिक और क्या ऐसे चीव है जिसमें तुम को आनंद आ जाए तो किसा आनंद में कारिया तुमारा तो दरुजी ने कहा देखो बगवन आपकी सेवा करने में मुझे इतना अनंद नहीं आ रहा है मैं फिर से सुने रुजाना जाता हूं तो आपके शुन्दे से के मुखारिन से आपकी कथा को शाहन करना जाता हूं और मुझे शुत्ती रेदो में कुछ रमे के लिए वहां पर जाकर आपकी कथा करना जाता हूं तो आपकी प्रती मेरे फ्रीती में करूड़ों कुना ज्यादा और भी भाण जाता है तो विश्र हमें बहुदा आफ तुम जाओ ऑर फिर जो थाक बूश रिजिव था गाठा करते हैं हमेरे कथा करते हैं भगवान की लीलाओं का और करते रहते हैं अजिए भगवान श्री राम इस यूग में आते हैं तो पांच साल की आजोत तक वह भगवान का यूप・・・ लेना होगमा말ा को सिर्फ, वे पांच साल उनके सुमेरु परवत्य कथ्था नहीं होतीays और कookyन्-ध़ बहता होती है, अनों की यहांपर भगमा महाहँना, करते क्थां के तो थी और मेरा रहा है समाप्त हो गया थुकtown कोsnा पता है लेकिन हनुमान नीका का रहा पर कंड कठार रहुन क हो जाता हुआ लेकिन हनुमान नीका वहां पर कंठार इसलेग स्वावन करनेGOं मिलेगा मेरा कंठार ourtप गयाता है युदा कांठार तयुक side मैं यहीं पर ठीक हूँ, मैं नहीं जाओंगा, मैं यहीं पर सबी आपका बजन करता रहूंगा, आपकी कथां को श्रवन करता रहूंगा, जहां जहां भगवान आपकी कथा होगी, मैं वहीं कर जाओंगा, तो वह समय, कथा जो है, भगवान की कथां का श्रवन करना, वो भग तो वैसं ही पता्रहे है रिद्यंध तष्टू यबद्रण रिद्यंध के बिसटू अपने रिदय कि यहम पर यहीं केर है, खुने की इच्छा लो बाकि सब जो फारोग रिद्य कें प्रवेशनी किरा के लिगूने के यह फ्रयों से करने कि पर आव से लाता है। से मात्रिय है और अहंकार, यह सब काम का वाहत्ता में जो सबसे बड़ा हमारा जो दूश दूशित, जो मन का बड़ा सबसे दूश है वो है इच्छा, क्योंकि हम अपने आपको भावान का दास नहीं मानते हैं, तोसे रडे के अनिय ही करनेक फसके हैं कि किया पुथ पूफ ऑजहता हैं, इसे इंड्रत्रत्रति करें, यह सभसे बारा दोष है लेकिन पकथा सुनते हैं, खुजक मैं एक रिदे कैNow रिदे का लेकर थो घृध है, कि अख नता ह I kannisata сыíbें, और श्लिकर और हम ज्यान når एकर आ करते हैं तो यह वेराग्या आजाता है कि कुछ नहीं मेरा मुझे कुछ नहीं साहिए के वल कृष्ण को प्रसंद करना जीवन का एक मात्र लख्षय है तो यह इच्छा अदात को भोगने की इच्छा विधनोती किता सुनल सब्द है विधनोती का मतलब होता है सुच्छ करता है विमल बना देता है और सुछ्च सताम सुछ्च सताम का मतलब होता है सुछ्च मतलब उपकारी है सताम का मतलब होता है सत्यनिष्ट यानि कि जो भागवान के बाक्तों होते हैं भागवान उनके सुहुर्थ है भागवान उनके मित्र है और यहां पर प्रश्ण होता है कि भागवान के सुहुर्थ सताम है क्योंकि भागवान तो भागवत में कहते हैं सुहुर्थ तेशु सर्वभूताना में तो सारे समसर जीवों का सुहुर्थ हूं लेकिं यहां पर भा करते हैं लेकिन जीव ही नहीं साथ मित्रवत वियावार करते हैं लेकिन जीव ही नहीं साथ मित्रवत वियावार करें इसलिए जीव कहता है कि भगवान वियाकार है भगवान होते हैं तुम्हारा दोस्त हों तुमसे प्रेम करता हूं तुम्हारे साथ मित्रवत वियावार करन चारता हूँ, सुष्ष्देश्यू सब अस्थ्वगूतेश्यूू लेकिन वो बों भगोन तो निडाखा का रहे हैं के सी चैनीुत्यूत्ध कियों, तो भगवान को जो साकार मानते हैं, जो भगवान से मित्रिदा करना साथे हैं, वो भगति दें है तो सूच भुसामे ने के लिया कि भागवान बले बोलते रहें सचो कि मैं सबका मित्र हूँ, सबका मित्र हूँ, सबका मित्र हूँ लेकिन जो मित्रता का हास बढ़ाएगा नहीं तो उनके साथ कैसे मित्रता करेंगे इसने लिख दिया जूदिनोती का मतलब होता है दोड़ एता है जूध कर देता है जुद मनी वहा। जो अपनी साथ फिर खाए के लेटा टर्म कर आता है जो आए किया आतो है जुद काली ऐल रेकर थे लेकर आते हैए outta जो दूसरी शवाइ की डिद्दे सीध़ई है वीम बार, लिकुट और ये जितना में पाउडर है नो रिंपावडर वो सब लेकर आते हैं क्योंकि श़से मलीन हैं, रिबे के अंदर बहुत सारी अबद्र हैं, बहुत साइए एक्षाइं हैं जो कि हम नहीं दूर कर सकते हैं कुछ कुछ लोग कहते हैं कि हम चाहते हैं इतनी बूरी आदते हैं, जो कि हम चाहते हैं वजी समाप्त नहीं कर सकते हैं, तो फिर हमारी कथा में रूची नहीं है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसी गंदेर रदय के साथ इक अटाशवन करना है, कुछ बोलते हैं, कि हम या फिर इस चीज में आ सकती है, नहीं छूट रही है, तो रहने दो, नहीं छूट रही है तो भी रहने दो, आपको कुछ करने की ज़रत नहीं है, आप खाली आके बेढ़ जाओ, और कथा श्रून करो, यह जो मुश्कील है नो सहाई का काम, आप कोई बोले कि मैं कितना दिल क करता, मैं कर नहीं पा रहा हूं, मिरे इंदेश ना पा, तो तुम कर पाओगी भी नहीं, पंद्राद अपा छोड़ जो के फिर से चुड़ू कर लिया, कोई भी चीज गंदी आदस, जो आप छोड़ने का प्यास करते हो, कि अपनी प्यास पर रहने दो, करो यह नहीं, आप कथा शवन करो केवल भगवान की कथा शवन करने से ज्ञान और वहराज जो उत्तन होगा, यह सब भगवान स्वायम केते हैं, कि कथा शवन करने से आपके रिदे के अंदर वहराज को उत्तन होगा, फिर करने का दिली नहीं करेगा, आपके पास इतना समय भी नहीं होगा, क किसी जब कोई प्रयक्ति भागवान के द्वारा उसके रिदय में बेटकर उसके रिदय के अनर्थों को धूर देते हैं तो सारे अनर्थ जो भावतिक इच्छाएं हैं भूग की इच्छाएं लालच हैं वो सब दूर हो जाते हैं और प्रिष्ण के पती भागती भड़ती है जब भागती भड़ती है तो क्या होता है रिदय की ग्रंथनी चूप जाती है वह अगले शोक में पड़ेंगे और अप रात मेट जाते हैं हमारी कर्म शहञती हैं और कर्मों की जो गांट है वो खुल जाती है और भागव सतत्व और यह क्याम हो जाता है कीवण काथा श्रवण करने से जिसे हम उसमें पढ़ते हूं तो विशाय आनका से संगा है शुपाहईते संगा संजाई आनका कामा कजाई Saying कोड़ाद होती संमो आ, सम्मो हा, समृति व Νव सम्मृति द्भहु शंद गुद्दिनाशो गुद्दिनाशात प्राश्ति सि इच्हा करने रृवनके व्रति बढ़ता है लेकिन वही कि इच्षा यदी भागवान की कठा के व्रति होती है तो कथा श्रवन करने से अनाचदूर हो जाते हैं, अनाचदूर होने से भागवान के वरती बाक्ती बढ़की है, वरती बाक्ती बढ़की है, तो रिदय की ग्रंदी टूप जाती है, तो अपराद में जाते हैं, तो कार्म शें हो जाते हैं, और जब कोई कार्म नहीं रहते है तो भगवत तथ तो इख्यान प्राप्ता है यह सब हम इंक्रेशोकों में पढ़ेंगे तो यहां तक हमने पढ़ा रिद्यन तस्थो या घद्राण जो जितने भी घद्र हैं, जितने भी अभद्र हैं, जितने भी गंडरही है विदनोती सुहुर्टसाम वो भगवान कथा के द्वारा रिदय में आते हैं और उसको साफ कर देते हैं अनवा देखिए प्रत्यक रिदय में सर्मात्मा स्वरूप में इस्थित तथा सथ्यनिष्ट वक्तों की उपकारी भगवान स्रीकृष्ण उस वक्त के रिदय से भावतिक दोग की इच्छा को हटाते हैं जिसमें उनकी कथां को सुनने में रूची उत्पन कर लिए हैं क्योंकि ये कथाएं फीट से सुनने तथा उच्छरप किये जाने पर अत्यन थी पूनिय अब्रत्त हैं लगवापाजी बहुत सुनने रीते संजाेंगे तधिर ये फिलभवापट गरशोवाट की इसे हो लगोपाजी कहते हैं भागवान स्री कृष्णा की कसाइं सुनने उन से बिन अभिन है नहीं भागवान की लिए नाम में भागवान की कथां में भागवान की नाम में कोई अंतर नहीं होता है वो साप्षत कृष्णा है अर दिवज़ा भी अप्राद रही थोकर भागवान का शवन तथा की इस्तन जिया जाता है तो यह समझना चालिए कि वहाँ पर भागवान से फुष्टन दिवे शब्द के रूप में उपसित है जो ताफशाक भागवान के समान ही शक्ति मान है कि जैतने महाप्रभू अपने शिश्चास के खम में पश्ट गोशित करते हैं कि भागवान के पवित्र नाम में भागवान की सारी शक्तिया नहीं थें और उन्होंने अपने असंचे नामों में नामों को एक ही शक्ति परदान की है नाम नामकारी बहुदा नेजे सर्वा शक्ति ही तैत्रे अल्पिता तो बागवान की समस्थी शक्ति हैं बागवान की नाम बागवान की इलाओं में सामिलिक हैन् बागवान की जunning कितनी शक्ति ही उन्दर इसके लिए कोई नियम नियमिक समय निश्चित नहीं है कोई बिज leverage आम कमी दिजन पी इतनी दयालो हैं कि हमारे समक्ष दिव्य श्रप्त के रूफ में साक्षात उपस्त हो सकते हैं किन्तु दुर्भाग जवश हमें भागवान के नाव और उनकी लिए नाव को श्रवन करने तफा उनकी महिमा का गान करने के प्रती कोई भी रूच्षी नहीं है हम पहले ही पवित्तर श्रप्त के श्रावन तथा खेतन के रूच्षी उफण करने के विश्रे में बता चुके हैं कि कैसे होगा रूच्षी कैसे उत्पन होगी शुषूषुषषद्ध धनुस्यवासू देवकढ रिची जयमाहत्स्रीवयावैत्रा कुण्याशवार की तनौ तो शुषुषुषवुषु इसका तीले बाता दिया है इसे बागवान के शुद्ध भागत की सिवरा करके ही प्रागवान अपने भागतों के साथ आदान कर जब देखते हैं कि भक्त उनकी सेवा में पूर्णे निष्टा से कत्तर है और सरस्वरूप उनके विश्य में सुनने का इच्छुत है तो वे भक्त के भीतर से इस तरहा कार्य करते हैं कि भक्त उनके पास सरस्था से वापिस चलार जाए जब भक्त भागवान के साथ अपने पेन को विक्सित कर रहा है उनकी सेवा में पूरा निष्टा से उनकी कत्ता शवन कर रहा है और शवन करने की इच्छा को बहुत तीवरता से मैसूस करता है तो भागवान करते हैं शवन के माध्यों से कान के रास्ते से उसका रिदय की अं इतना साहप करते हैं, के बाग्त उनके पात आशाहिए से क्यों कि रिजे पुथ होगा, तो प्रेम उसकी उन्दर स्वता हरे है, ये तो सेसन ये महाप्रभू की भ्यूति है, की वो महा वदन्या है, प्रेम डालनी, लेकन की पात्र तो साहप हो, तो बागवान दुख्ये के अंदर माम के रूप में, कठा के रूप में दोते हैं और कृष्णा फ्रीम प्राप्त हो जाकर है इस जो फिर कृष्णा दूर नहीं है केवर कठा के दुखरा ही वो हमें कृष्णा प्राप्त हो जाता है आगे शुलब रोफाजी बहुत सुन नजीर बता रहें कि भागवान हमारे उपेश्ट अगे उच्छुक हैं कि हम उनके पास हैं देखो भागवान कितनी कितनी योजनाय बनाते हैं कभी अपनी इतनी प्रिय भागतों को बेशते हैं भागवान कथा के रूप में सदे हमारे साथ रहते कि किसी तरह से ये जीव मेरे पास वापिस आजाओ इसको दुखों वाली दुनिया में जादा दिन तक रहना ना पड़े तो भागवान बहुत जाला उच्छुख हैं कि हम भागवान के पास आएं अरश्रीकृष्ण तरह से उन्हायता करते हैं सुhosत प्रताम करें का यह हमकला है कि आज जो प्राप्त करना हम псाज्ट साथeszना उनके साथ क्या दोस्ति करें उस साथ भागवान कारें सुहिदस सर्वब होते शूद लेकिन यहां पुष्षिला सुद्ध शूद को स्वामी बताते हैं कि नहीं अब वो सब के साथ दोस्ती कैसे करें जो करना ही इन चाहते हैं वो भागवान हाथ बढ़ाते लेकिन वो नहीं बढ़ाते तो फिर किवल भागवान चाहते हैं भागवान के चत्थाओं को श्रवन करना चाहते हैं उन्हीं के साथ दोस्ती करते हैं और उन्हीं के रिदय के एंदर जो घंदर के उसको साफ करते हैं और स्वयम आकर ग्राज मान हो जाते हैं कोई तब तक भागवान के दाम में प्रविष्ट नहीं हो सकता है, जब तक वहाँ समझत प्रकार की अप्रादों से मुख्तन हो जा है, हमारे बहुत एक पाप, हमारे द्वारा प्रकृती पर प्रभुत्त प्राप्त करने की इक्राओं के खलसुरू उत्पन होते हैं, एसी इ आप जाना जाते हो ना, बगवान के दाम तक, आप अपने इन दुखो मरी दुनिया से तंग हो गया हो, आप चाहते हो कि इस सारे करमों की जो बंदन है करमों का जिसके कारण आप 12 मर्षण मित्यु के चक्ट्खर में परस रहे हो, आप इनसे छूत ना चाहते हो, तो सुन जब तक आप अपने पापों से मुख्त नहीं हो जाते हैं, जब तक कर्म का इसाप किताब पूरा नहीं हो जाता हैं, जब तक आप भग्वान के दाम में नहीं जा सकते हो। हम और चाहते हैं, ये दो चीज़े नहीं एक कर जाती हैं, तब तक हम इसादो किनोगे, हम निकाल दो चाहते हैं, निकाल दो क्या बच्छेगा, सुख ही, सुख ही, सुख, तो ये केवल जब ही पॉसिबल है, जब हम भग्वान के कथाओं को सवन करते हैं, तो फालस्वरुप यहां भग्वाजी केरते हैं, एसी इच्छाओं से पिंड चुड़ा पाना बहुत स्कष्टिं हैं, भागवत दाम जाने के मार्ग में, कामी और कंचन, यानि धन और कामी का मदब होता है, जैसे अवेब संग होता है, वो, इस्तरी संग और कंचन ये बहुत बड़ी बादा हैं, क्योंकि इच्छा होती है रिद्दय के अंदर, भागवत के अनेक दिगज, इन प्रलोगनों का शिकार होने से मुक्तिपत से लोता है, कि इंपर जब भागवान स्वयं सहायक बनते हैं, तो भागवत के उपासे सारी प्रक्रिया सुगम हो जाती है, कि याना काम वासना होती नहीं है रिद्दय के अंदर, लेकिन जब भागवान स्वयं साहता करता है, सुहृत तपासम, जे दन होती सुहृत तपासम। भागवान दोस्ते हैet, तुम्हारे रिद्दय के अंदर बै connections काम वासना को आने-दिते ही इत्वां को आने-दित, रिद्दय के अन्दर का आप दिन में बहुत आसानी देता हूं, उनके रिज़ने इच्छा उत्पली नहीं होने देता हूं, उनके रिज़ने के वह एकी साथ यह हैं, कि वह कैसे मुझे प्राप्त करते हैं, कामी तखा करनेक्स लंके, संसर्ग में आकर अश्यांत होना, कोई आसरी की बात नहीं है, क् कि तक्तीक फील अनारिकाज से ऐसी वस्तों से जुड़ा रहा है, और इस बेजानी प्रकृती से शुचकारापानी में समय लगता है, समय लगता है, इसलिए प्रोपा जी खेते हैं, कि कोई बड़ी बात नहीं है, कि रिज़े के अंदर काम आसना उत्तन होती है, सबके साथ आनारिकाज से तारे जीव जो हैं, वो इसमें जत्रे हुए हैं, हम जैसे साथारन जीव के तो क्या बात करने हम देखते हैं, बड़े बड़े देवता, नारत, शीव, ब्रहमा जी, सब इन चीजों से मोहगरत हो जाते हैं, लेकिन यापश्लगोपा जी बताते हैं, कि अपनी इस्ति का आभास हो जाता है, उसे क्या जाता है, कि मैं क्या हूँ, भगवान का दास हूँ, मुझे कि बड़ भगवान के दास्त्व के लिए कारिय करना है, यह सब इच्छाएं करना मेरा कारिय नहीं है, तो क्या होता है, बड़े बड़े के उपासे इसे बड़े को क्रिष्न शवर्टां गधा कंदे रॉट्धार्ण में तोटेगी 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 केवल प्रिष्न की कथा शवर्ण करने से क्रिश्न की अतिरिक किसी और का नाम निखावा किसी ओखो जोड़ा नहीं गया है केवाद क्रिश्न ही है सुर्त साम केवाद क्रिश्न ही तुम्हारा मित्र है जो क्या करता है जो रिदय के अंदर अभध्र हैं जिसके कारण आप इन सब बहुते किछाओं को खत्वने कर पा रहे हो। उसको साफ कर लेता है। जो रिदय के अंदर कोई बहुती इक्छा माथी रही नहीं जाती है। यहां पर श्रव अपाजी बता है बागवत किर्पा से इसे भग्त को प्रचूर शक्ती प्राप्त हो जाती है और वो विगनों से अपनी रक्षा कर सकता है और सारे उपद्रवकारी पत्वा उसके मस्तिष्ट से क्रम शहदूर हो जाते हैं अपनी पत्वाजी पत्वा जाते हैं कि वो केवल भग्वान की कथाओं में रूची लेने लगता है और इस रूची लेने से रदय के अंदर जो भी करने लगी है वो सब सुर्था हसाफ हो जाती है अब क्या अपरादों को निश्ट करोगे कैसे खत्म करोगे क्या एक एक अप रहा को निकालेईगे कि रिते से मैं आपको कुछ में करनाakin सारा मुश्किल कार्या विरडय को साफ करने का भावन को सूंफत ओ और अब सिर्थ भरभवान के खत्भान का शवन करो निश्ट करो कि वल गीदो कार्य करने बाकी गंज़की साफ करनेका मुश्किल कार्या तो उ जो शवभवान के मुखारण से प्रियास करते हैं जा अभर अवसर ठादम किया है और यदि ऐसी आप सब की इच्छा बनी रही तो एक दिन जरूर शुद्ध भक्ति के मुखारविन से शवन करने को आप मिलेगा लेकिन और कुछ करने की जरूरत नहीं है बस शवन करना अगावान के लाम का जब करना इससे बाकी साएक कारिया जो वक्ति के हैं वो स्वताह सिद्ध हो जाएंगी आप सब का बहुत हो धन्याओं